हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education clinic. आज हम बात करेंगे TADALAFIL के बारे में, Megalish या फिर Cialis के नाम से जो मार्केट में अवेलेबल हैं दवाइयाँ। इसको जनरली पॉपुलरली लोग, कुछ लोग सेक्स वाली medicine कहते हैं, प्यार वाली गोली कहते हैं, कुछ लोग पावर वाली गोली या स्टेमिना वाली गोली कहते हैं। आ, इसको लोग डिफरेंट डिफरेंट रीजन से इस्तेमाल करते हैं, कोई टाइम बढ़ाने के लिए, कोई स्ट्रेंथ के लिए, और कभी-कभी ये देखा जाता है कि लोग एक ट्रायल के रूप में भी लेते हैं। जनरली यंगस्टर्स की एक क्वेरीज रहती है, एक क्यूरियोसिटी रहती है यंगस्टर्स में कि एक बार ये टैबलेट लेके ट्राई करें, आ, कम डोज ले सकते हैं, हफ्ते में एक बार ले सकते हैं, आ, कुछ साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होगा, महीने में एक बार ले सकते हैं। तो इस तरह के थॉट्स के साथ यंगस्टर्स देखे जाते हैं। और कई बारी वो लोग फार्मासिस्ट से बात करके या ख़ुद सेल्फ रिकमेंडेशन से या अपने किसी फ्रेंड के द्वारा रिकमेंड किए जाने के बाद या किसी जीपी या फिर जो बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड लोग नहीं हैं इंस्टीट्यूशनली, वो लोग भी ये दवाई बता देते हैं और लोग इस दवाई को खा लेते हैं। तो पहले तो मैं आप सबको ये सलाह दूंगा कि कभी भी इस तरह की कोई medicine expert की सलाह से ही लें और उस दवाई के बारे में पूरा A to Z X Y Z जान लें, क्योंकि इन दवाइयों के अपने साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। अब मैं दूसरी बात पे आता हूँ। पॉपुलरली 1988 में जब वियाग्रा बाज़ार में आई तो Treatment जो था सेक्स प्रॉब्लम्स का वो टोटली बदल गया, लोगों का अप्रोच बदल गया और वियाग्रा एक ब्लू टैबलेट के नाम से बहुत फेमस हुई। लोगों ने इस दवाई को लेफ़्ट राइट खाया भी और जो फार्मा कंपनियां हैं उन्होंने प्रचार भी इसका इस तरह से किया कि भाई वियाग्रा हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है, बट ऐसा नहीं है। वियाग्रा के अपने साइड इफ़ेक्ट हैं और TADALAFIL या Megalish या फिर Cialis के नाम से जो ब्रांड मार्केट में अवेलेबल हैं उससे ज़्यादा वियाग्रा के साइड इफ़ेक्ट होते हैं। तो साइड इफ़ेक्ट के मामले में यदि देखा जाए तो TADALAFIL जो है वो ज़्यादा बेटर medicine है और ज़्यादा लंबे समय तक वो काम करती है। यानी यदि हम वियाग्रा और TADALAFIL दोनों को देखें तो वियाग्रा फोर टू सिक्स आवर तक एक्टिव रोल प्ले करती है, लेकिन जो TADALAFIL है, जो Megalish है या फिर Cialis है, ये इसका एक ब्रांड नेम है, TADALAFIL is a generic name और TADALAFIL नाम से फिर डिफरेंट और भी ब्रांड आते हैं मार्केट में। तो जो TADALAFIL की अपनी एक यूनिक फीचर्स है या जो क्वालिटी है कि ये लगभग ट्वेल्व टू मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स तक बॉडी के अंदर इसका इफ़ेक्ट रहता है और इसका जो इफ़ेक्ट होता है काफ़ी सस्टेनेड होता है। ऐसा नहीं होता कि एकदम पीक पे जाए और फिर ख़त्म हो जाए। तो इसीलिए इसको वीक सेक्स टैबलेट भी कहते हैं, वीकली दवाई भी कहते हैं इसको। कुछ लोग इसको हनीमून medicine के नाम से भी जानते हैं और कुछ लोग इसको ट्रायल के रूप में या कभी कभार खा भी लेते हैं इस तरह से। तो बहुत ज़्यादा TADALAFIL के साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, लेकिन यदि कोई इंसान हायर डोज से स्टार्ट करता है तो उसको बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं, जैसे कि 2.5 मिलीग्राम है, 5 milligram, 10 milligram, 20 milligram. So never start with a higher dose. मैं आपको ये सलाह दूंगा कि कभी भी ज़्यादा डोज से आप ये स्टार्ट ना करें। आप लो डोज ले सकते हैं, पॉइंट मतलब 5 मिलीग्राम आप ले सकते हैं। तो और यदि इस दवाई को आप मतलब वीकेंड में लेते हैं तो इट्स ओके। मतलब हफ्ते में एक दिन यदि आप कोई TADALAFIL का सपोर्ट लेना चाहते हैं और आपको कोई सेक्सुअल वीकनेस है, आपका ड्यूरेशन यदि कम रहता है या टाइम नहीं लगता, या फिर आपको हार्डनेस कम है, ब्लड फ्लो कम है पेनिस के अंदर और सेक्सुअल एनर्जी आपके पास नहीं होती है, तो फिर इससे ये प्रॉब्लम्स काफ़ी हद तक ठीक हो जाते हैं। लेकिन यदि आपको कोई एंजाइटी का इशू है या फिर इम्पोटेंसी है या स्पर्म काउंट लो है या टेस्टोस्टेरोन का लेवल बहुत ज़्यादा लो है, तो फिर आप डॉक्टर से परामर्श के बाद ही दवाई लें। यदि आपको एंजाइटी या डिप्रेशन है तो फिर TADALAFIL आपको बहुत ज़्यादा काम नहीं करेगी। फिर आपको S S R type of medicine यानी एंजाइटी को डील करना होगा, डिप्रेशन को डील करना होगा और आपके अंदर जो एक कॉन्फिडेंस का अभाव है वो कॉन्फिडेंस लाना होगा। उसके लिए आपको COUNSELING बहुत मदद करेगा, प्लस कुछ medicine का सपोर्ट ले सकते हैं आप। लेकिन TADALAFIL के बारे में मैं आपको यही बोलूँगा कि आप यदि लेना चाहते हैं तो लो डोज से स्टार्ट करें, वीक में एक दिन ही लें, यानी 5 मिलीग्राम आप ले सकते हैं। और यदि आपको ब्लड प्रेशर है, आपको डायबिटीज़ है, यदि आपको कोई दिमागी इशू है, किसी तरह की आप दिमागी दवाई खाते हैं, या आपको माइग्रेन का इशू है, या फिर आपको कोई कॉर्नरी आर्टरी डिसीज यानी दिल की कोई बीमारी है, किडनी की, तो फिर ये दवाई आप ना लें। यदि आपको कोई अंडरलाइन प्रॉब्लम है, medical प्रॉब्लम है, आपको कोई क्लिनिकल प्रॉब्लम है और आप medicine पे हैं या वो प्रॉब्लम आपको पता है, तो फिर ये TADALAFIL खुद से लेना जानलेवा हो सकता है। यदि आप हेल्दी हैं, नॉर्मल हैं और आपको कोई सेक्सुअल वीकनेस है, टाइम का इशू है, erectile dysfunction है, तो ये दवाई आपके लिए ठीक है, फिर ये आपको सपोर्ट करेगी और इससे आप एक नॉर्मल अपनी जो अच्छी सेक्सुअल लाइफ है उसको सस्टेन कर पाएंगे। But always start with the low dose और आप वीकेंड में इसको लें। और यदि आप फ्राइडे लेते हैं तो ये आपका सैटरडे और संडे तक इसका इफेक्ट रहता है, 2 दिन तक, और आपको एक टेब-, टैबलेट ही सफिशिएंट होती है, फिर आपको 2 बार टैबलेट लेने की ज़रूरत नहीं है। अब जहाँ तक बात आती है कि सेफ्टी इसका क्या है, सेफ्टी यदि वीक में एक टैबलेट लेते हैं तो बहुत ज़्यादा क्लिनिकल साइड इफ़ेक्ट नहीं होंगे। हल्का फुल्का हेडेक, जुकाम हो सकता है, आपको सर दर्द आ सकता है, तो आप उसको नॉर्मल टैबलेट से या फिर टी एंड कॉफ़ी से आप इसको मैनेज कर सकते हैं। लेकिन हायर डोज के साथ थोड़ा सा गड़बड़ होती है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि हायर डोज यदि आप जाना चाहते हैं और आपको कोई erectile dysfunction यानी कोई सेक्सुअल प्रॉब्लम है, तो आप अपने काउंसलर, फिजिशियन या सेक्सोलॉजिस्ट से बात करें, उसके बाद ही ये दवाई आप इस्तेमाल करें। Thank you very much and take care yourself.